हलो फ्रेंड आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जा रहा हूं कि कैसे आप अपने Vivo Y21 T Android Noil phone में आप जो होट इस्पोट की सेक्टिक को आपना इनेबल कैसे कर सकते हैं यानि कि होट इस्पोट की सेक्टिक को आप कैसे ना सेट कर सकते हैं आज के इस वीडियो में आपको डीटेल में जानकारी देने वाला हूं देखें सेक्टिक सेटिक जो है इनेबल करने के बाद ही सेटिक कैसे काम करती है यह भी मैं आपको बताऊंगा तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पमेन तो सेटिंग पेज अपन करिए इसके अगले पेज में आपको श सा में खेए अप्षन को मिलेगा हुखाल सेटिंटी पर सेलेक्ट करना है अब यह पेज ओपन होगा आपका सिक्यूर्टी का इसमें आपका है न सबसे नीचे ये known के सामने आले circle पर आपका पहले से tick mark लगा होगा यानि कि आपकी setting पहले से disable होगी ठीक है आपको करना है कि इस setting को enable करने के लिए आपको जो है न ये known के ओपर तीन option दिये हो है अभी security setting जो enable होने के बाद इस setting कैसे काम करती है ये मैं आपको समझा देता हूँ देखे जब भी आप अपने mobile phone के hot support को on करेंगे न ठीक है तो कोई भी other person या unknown person आपके hot support को अपने device से connect नहीं कर पाएगा ठीक है connect नहीं कर पाएगा उसको अगर connect करना है तो आपके hot support का password का use करना पड़ेगा साथ में तभी जाके connect कर पाएगा otherwise connect नहीं कर पाएगा आपके hot support को ठीक है विना password के तो ये setting जो नहीं इस तरीके से काम करती है security setting enable होने के बाद अब मैं आपको इस setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूँ आपके phone में इसके लिए आपको setting page फिर से open करना है setting page में आपको सब से उपर ये search icon select करना है और यहाँ पर आपको search बार में type करना है security security type करेंगे तो आपको security से related आपको काफी सारे option मिल जाएंगे इसमें से आपको ये वाला option select करना है security का जिसके नीचे वाइफाई हाट इसपोड लिखा होगा इससे क्या होगता है आपका mobile phone आपको directly setting में आपको लेकर आजाता है तो ये मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया है इस setting को ढूंडने का